Jai Sai Ram everyone, welcome to मेरे साई। वेल, आज सवाल आप पूछेंगे साई से और देखते हैं साई क्या जवाब देते हैं। मैं तीन कार्ड पिक करूंगी, ठीक है, और आप तब तक जो भी ये वीडियो देख रहे हैं मन ही मन अपना सवाल रेडी कर लीजिए कि कौन सा सवाल साई से पूछना है। वैसे एक बात मैं आप सभी को कह दूं फिर से एक बार, ओ गॉड, एक कार्ड तो निकल गया पहले। आ, मैं प्रोफेशनल टैरो कार्ड रीडर नहीं हूँ, पर मैं इंट्यूशंस को फॉलो करती हूँ। ओके, सो ये वाला डिवाइन कार्ड है, ये बाद में पढ़ते हैं। One two three, okay, so ये आ गया हमारा तीन कार्ड और ये एक डिवाइन कार्ड जो आया है। तो आप पहले चुन लीजिए कौन सा कार्ड आपको चुनना है, वन टू या थ्री में। वीडियो को पॉज कर सकते हैं, अपना कार्ड चुन सकते हैं। Okay, so hope you have chosen your cards. So मैं पाइल नंबर वन से उठाती हूँ और यहाँ पे आया है डिवाइन टाइमिंग। तो पाइल नंबर वन जिस जिसने भी चूज़ किया है तो आपके लिए आया है डिवाइन टाइमिंग। अगर आप बहुत एंग्शियस है कि कब होने वाला है, मेरी मन्नत कब पूरी होने वाली है, मेरा जॉब कब लगने वाला है, शादी कब होने वाली है, मकान कब खरीदने वाले हैं, तो ये कार्ड बताता है कि साईं के डिवाइन टाइमिंग के लिए आपको वेट करना पड़ेगा। कुछ अच्छा होने के लिए हमें वेट करना पड़ता है, ठीक है, हम वेट कर सकते हैं कुछ अच्छा अगर हमें लाइफ पे चाहिए तो। तो फर्स्ट कार्ड से डिवाइन टाइमिंग, साई के डिवाइन टाइमिंग पे विश्वास रखना होगा, जो आपका है वो आप तक साई पहुंचा देंगे। ओके, तो आइए दूसरा कार्ड पढ़ते हैं। जिसने भी कार्ड नंबर टू पिक किया है वो आता है you are same as me. देखिए ये कार्ड बहुत बहुत प्यारा सा कार्ड है। साई उन सभी के बहुत नज़दीक है, बहुत क्लोज है, जो बहुत ना आ, मतलब हार्ट ब्रोकन होते हैं, जो बहुत मतलब जिन्हें लोग बहुत दूर हटाते हैं ना, साईं उन्हें अपनाते हैं, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि आपको सब कोई नीचा दिखा रहे हैं, कोई आपको प्यार नहीं करता, या फिर आपके पास पैसे नहीं है, कुछ नहीं है, तो साईं आपके हैं। Sai is with you, Sai आपके अंदर है। इससे बेह-, मतलब बेहतर आपको और क्या चाहिए होगा, है ना। तो Sai is with you, so have the courage. जो भी आपका काम है करते जाइए, बाकी साईं है आपके साथ। तीसरा कार्ड जो आया है वो देख लेते हैं। जिन्होंने भी तीसरा कार्ड चूज़ किया था तो वो है चैनल। साईं आपको जिस भी काम के लिए चुन रहे हैं, चुन लिया है साईं ने जिस भी काम के लिए आपको, वो काम पे डटे रहिए, वो काम बहुत अच्छे से करते जाइए, एग्जीक्यूट कीजिए उस काम को, आपको वहीं से सक्सेस मिलने वाला है। साईं आपका साथ दे रहे हैं। जान लीजिए जो काम आप कर रहे हैं इसमें साईं का समर्थ है, साईं आपको इस काम में लगा रहे हैं। ओके, और जो फोर्थ कार्ड जो मैं शफल करते करते जो बाहर आ गया, तो I take it as this card कि ये जो वन टू थ्री जिसने भी तीनों कार्ड चुना है, जो भी पाइल वन, पाइल टू या पाइल थ्री चुना है, उन तीनों के लिए ये कॉमन मैसेज है कि रीड होली बुक्स, यानी अगर अभी तक साई सच्चरित्र जी का पाठ आप नहीं करते हैं तो करना शुरू कीजिए। डेली एक अध्याय पढ़िए या फिर सप्ताह पारायण कीजिए, ओके, या फिर हर दिन एक पैराग्राफ, अ, पढ़िए, पर साई सच्चरित्र जी का पाठ पढ़ना शुरू कीजिए। सो आई होप आपने सवाल किया और साई ने आप सभी को जवाब दिया। सो वेटिंग कि साई आप सभी को अगला मैसेज कब दे। टिल देन, जय साई राम।